गुड़ी उनिंग, स्वागत है आप सभी का इस्टड़ी इंडिया यूटूब चैनल पर तो आए शुरू करते हैं आज हम ऐसे सीजियल एक्जाम 2019 का जीके स्मार्ट गान का वीडियो नूमबर 2 जिसके अंदर में बात करेंगे, ऐसे सीजियल एक्जाम में पूछे जाने वाले most important questions के बारे में जो कि आपके बाकी एक्जाम के लिए भी काफी important है, इसलिए इस वीडियो को पूरा जरूर देखें अगर अब तक आपने Steady India YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले और हाँ नए वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन बटन में क्लिकरना भी ना भूले यदि आप इस वीडियो की PDF फाइल प्राम्त ना चाहते हैं तो आप हमारे टेली कराम गुरूप से जुड़ जाएए जिसका लिंक वीडियो की नीचे description box में दिया गया है वीडियो को लाइक करें और अधिक से अधिक share करें क्योंकि आपके लाइक और share से में motivation मिलता है चली इसी के साथ शुरू करते हैं आज का वीडियो और देखते हैं पहला क्योशन पहला क्योशन है किस राज्य सरकार ने AB PMJAY योजना को शुरू किया है इसके चार ओप्सन ने ओडिसा, गोवा, राजस्तान या फिर जम्मु कस्मीर तो इसका सही अंसर है ओप्सन D, जम्मु कस्मीर जम्मु कस्मीर राज्य ने AB PMJAY योजना को शुरू किया है आई जान लेते हैं थोड़ा AB PMJAY योजना के बारे में सबसे पहले जान लेते हैं में इसके फुल फॉरू यानि की AB PMJAY की जो फुल फॉरू में वह आईश भारत प्रधान मंत्री जन आरोगी योजना ये इसकी फुल फॉरू में और इस योजना से जम्मु कस्मीर राज्य में 31 लाख से अधिक निवासियों को लाबानित किया जाएगा तो ये थी इस क्योशन जूरी मेंतपन जानकारी चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट क्योशन नेक्स्ट क्योशन है नियाय सुत्र नामक पुस्तक किसी न लिखी थी? इसके चार उप्शन है व्यास ने, गोतम ने, चरक ने या फिर कपिल ने तो इसका सही आंसर है उप्शन B गोतम ने नियाय सुत्र नामक पुस्तक गोतम ने लिखी थी वोलिन का जो पूरा नाम है वोए गोतम रिशी इसके अलावा जो कपिल मुनी है उन्होंने पतंजली लिखी थी और चरक ने चरक सैंता लिखी थी चली आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट कोशन नेक्स्ट कोशन है एसिया प्रसांद सिक्कर सम्मेलन 2018 किस देश में आई जित हुआ इसके चार ओप्षन है नेपाल में इंडोनेसिया में भुटान में या स्रिलंका में तो इसका सही आंसर है option 1. नेपाल में एसिय प्रसांद सिक्कर सम्मेलन 2018 नेपाल में आई जित हुआ आई जान लेते हैं नेपाल के बारे में नेपाल की जो राजदानी होए कांट मानू और यहां की जो करंसी होए नेपाली रूपी यह नेपाल की करंची है और यहां की जो प्रेजिडेंट है वो है विद्यादेवी भंडारी यह नेपाल की प्रेजिडेंट है चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं next question भारत के मुखे चुनाव आयुत किसे निफ्थ किया गया है इसके चार ओप्सन है सुनिल अरोडा को, विकास सिंग को, सुवम सर्मा को या फिर विसाल सिंग को तो इसका सही answer है option एट सुनिल अरोडा को भारत के मुखे चुनाव आयुत सुनिल अरोडा को निफ्थ किया गया है जो किन के स्थान पर आएं तो है ओम परकास रावत के स्थान पर चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट कोशन नेक्स्ट कोशन है मेरियाना गर्थ किस महासागर में इस्तिते इसके चार उप्शन है आर्क्टिक महासागर में अंटाक्टिक महासागर में, हिंद महासागर में, या फिर प्रसांत महासागर में तो इसका सही आंसर है option D प्रसांत महासागर में, मेरियाना गर्थ प्रसांत महासागर में इस्तिते आई जाने थे प्रसांत महासागर के बारे में प्रसांद महासागर की जो आगरती होए तिरुजा का और इसका सीर्स बेरिंग जय डमरू पर हिस्तिते और ये अमेरिका वा एसिया को अलग करता है और ये विशु का सबसे बड़ा वो सबसे गहरा महासागर है चली आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट क्योशन नेक्स्ट क्योशन है गंतंतर दिवस समारों दो हजार उन्निस में किस देश के राष्टपती मुखे अतिती होगे इसके चार उप्सट ने अस्टेलिया, दक्सिन अफ्रीका, बांगलादेश या फिर नेपाल तो इसका सही आंसर है उप्सट बी दक्सिन अफ्रीका गंतंतर दिवस समारों दो हजार उन्निस में दक्सिन अफ्रीका के राष्टपती मुखे अतिती होगे आई जान लेते हैं तोड़ा दक्सिन अफ्रीका के बारे में दक्सिन अफ्रीका के जो केप्टल होगे, केप्टाउन इसके अलावा यहां की जो प्रेजिडेंट है, वो है सायरिल रामपोसा यह दक्सिन अफ्रीका के प्रेजिडेंट है और यहांकी जो currency हुए South Africa Red यह यहांकी currency है चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं next question next question है Magnus Carlson ने 27 चेंपियन्स टोफी 2018 जीती है वो किस देश के हैं? इसके 4 option नार्वे, रूस, इटली या फिर फ्रांस तो इसका सही answer है option A नार्वे के, Magnus Carlson ने 27 चेंपियन्स टोफी 2018 जीती है और वे नार्वे के रहने वाले है आई जाने थे थोड़ा नार्वे के बारे में नार्वे की जो capital होए Oslo इसके लावा नार्वे की जो currency होए Norwegian Kron यह नार्वे की currency है और यहां के जो प्राइम निस्टर है वो है जेंस इस्टोन ब्रण यह नार्वे के PM या प्राइम निस्टर है चली आगे बढ़ते हैं और देखते हैं next question next question है लावनी लोक नरते भारत के किस राज्य सम्बंदिते गुजरात से, महाराष्ट से, राजस्तान से या फिर ओडिसा से तो इसका सई answer है option B महाराष्ट से लावनी नोक नरते, महाराष्ट राज्य से सम्बंदिते इसका लवाज गुजरात का नरते हो है गर्बा और राजस्तान का हो है घूमर और ओडिसा का हो है घूमरा डांस चली आगे बढ़ते हैं और देखते हैं next question next question है मसाई किस देश की जन जाती है इसके चाल option है केन्या की, जर्मनी की, आस्टेलिया की या फिर भारत की तो इसका सही answer है option A केन्या की मसाई केन्या की जन जाती है आई जान लेते हैं केन्या की बारे में केन्या की जो capital हो है नेरोबी ये केन्या की capital है और यहाँ की जो currency हो है केन्यान सिलिन ये केन्या की करंजी है और यहां की प्रेजिडेंट है वो है उहरू मोगई केन्या था यह यहां की प्रेजिडेंट है चली आगे बढ़ते हैं और देखते हैं next question next question है भारतिय समिदान में कितने मोलिक अधिकार सम्मली थे इसके चार उप्सन है 4, 5, 6 या 7 तो इसका सही आंसर है उप्सन C, 6 भारतिय समिदान में 6 मोलिक अधिकार सम्मली थे पहले भारतिय समिदान में 7 मोलिक अधिकार सम्मली थे लेकिन 45 समिदान समस्म द्वारा संपति के अधिकार को हटा दिया और अभी वर्दमान में भारती सविधार में टोटन 6 मौलिक अधिकार है चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट कोशन नेक्स्ट कोशन है हीमोग्लोबिन किसका मुख्य गटक है इसके चार ओप्शन है WBC का, RBC का, प्लाज्मा का या फिर ये सभी सही है तो इसका सही आंसर है ओप्शन B RBC का, हीमोग्लोबिन, RBC का मुख्य गटक है RBC की फुलफोर्म होती है, लाल रूदिर कडिकाए उजी WBC के होती हुए, स्वेत रूदिर कडिकाए चलिए आगे बढ़ते हैं, और देखते हैं next question Next question है, पोलो की एक टीम में कितनी खिलाड़ी होते हैं इसके चार ओप्शन है, 7, 5, 9 या फिर 11 तो इसका सही आंसर है ओप्शन A साथ, पोलो की एक टीम में टोटल 7 खिलाड़ी होते हैं इसके अलबा जो 5 खिलाड़ी होते हैं बास्केट बोल में और जो 9 खिलाड़ी होते हैं खोकों में और जो 11 खिलाड़ी होते हैं क्रिकेट में चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं next question सेशन पसंद आ रहा हो तो लाइक बटन प्रेस करना बिल्खुल भी ना भूले next question है प्रत्वी की सबसे उपरी परत को क्या कहते हैं इसके चार ओप्शन ने मेटल, क्रोड, प्रपटी या फिर बहिर मंडल तो इसका सही आंसर है option C प्रपटी प्रत्वी की जो सबसे उपरी परत होती हैं उसे प्रपटी कहते हैं चली आगे बढ़ते हैं और देखते हैं next question next question है आजाद बच्पन की और नामक पुस्तर किसने लिखी थी? इसके चाँ आप्शन है दीपक मिस्रा ने, रादाकांथ भारती ने, केला सत्यार्थी ने या फिर रामनात कोविंद ने तो इसका सही आंसर है option C केला सत्यार्थी ने आजाद बच्पन की और नामक पुस्तर केला सत्यार्थी ने लिखी थी? केला सत्यार्थी को 2014 में सांती पुस्कार भी दिया गया था चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं next question next question है 1528 में किसने चंदेरी में राजपुतों को हराया था? इसके चाँ ओप्शन है हुमायू ने, अकबर ने, जहांगीर ने या फिर बाबर ने तो इसका साई आंसर ए ओप्शन डी, बाबर ने 1528 में बाबर ने चंदेरी के युद में राजपुतों को हराया था इसके अलाब बाबर ने चार मेतपुन युद लडे थे, जिनका पहला युद था यानि कि 1526 में ने पानिपत के युद लडा था, 1523 में खानवा के युद लडा था, 1528 में चंदेरी के युद लडा था, जिसमें ने राजपुतों खराया था और 1529 मिनों ने खागरा का इस बलड़ा था तो ये इनके चार प्रमक युदे चली आगे बढ़ते हैं और देखते हैं next question Next question है पहली काम करने वाली लेजर का अविस्कार किस ने किया था? इसके चार ओप्शन है AH Taylor ने, WK Rondgen ने, TH Memon ने या फिर Friend Morrison ने तो इसका सही आंसर है ओप्शन C, TH Memon ने पहली काम करने वाली लेजर का अविस्कार TH Memon ने किया था? इसके अलाबा WK Rondgen ने एक्सर क्लिनों का अविस्कार किया था? चली आगे बढ़ते हैं और देखते हैं next question Next question है माक्सवादी Communist Party of India की इस्थापना किस वर्स हुई थी? इसके चार उप्शन ने 1885 में 1986 में 1964 में या फिर 1996 में तो इसका सही आंसर है ओप्शन C 1964 में माक्सवादी Communist Party of India की इस्थापना 1964 में हुई थी? इसके अलाबा कांग्रेस की स्थापना 1885 में हुई थी? चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं Next Question Next Question है निमलिकित में से कौन सा एक संगणक या कम्प्शन का मुख्य निकाय है? इसके चार उप्शन है CPU, Keyboard, Microchip या फिर Motherboard तो इसका सही आंसर है Option B Motherboard Motherboard एक संगणक या कम्प्शन का मुख्य निकाय है इसके अलावा CPU की जो फुल फॉर में हो है Central Processing Unit जिसे कम्प्शन का मस्तिक स्विका जाता है और Keyboard एक Input Device है इसी के साथ आज का वीडियो यह इसमापत होता है अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो Like, Comment और Share करना बिल्कुल भी न भूले हम फिर मिलते हैं हमारे GK Smart वीडियो नमबर 3 में तब तक के लिए Thank You वीडियो जया है